हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GK with Azim YouTube channel में। दोस्तों, पिछले वाले जो video में था, आज वाले में तो हम लोग जानेंगे नाभिकीय ऊर्जा यानी Nuclear Energy. इससे पहले वाले जो video थे हम लोगों ने उसमें नाभिक यानी न्यूक्लियस, फिर उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था उसमें नाभिकीय फोर्स यानी नाभिकीय बल, फिर द्रव्यमान ऊर्जा संबंध यानी मास एनर्जी रिलेशन के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग पढ़ेंगे नाभिकीय ऊर्जा यानी Nuclear Energy. इसमें हम Nuclear Energy के बारे में यानी नाभिकीय ऊर्जा के बारे में पहलुओं को जानेंगे और देखेंगे कि परीक्षा में इसमें कौन-कौन से सवाल पूछे जाते हैं। अगर आप एक दिवसीय परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए video अति महत्वपूर्ण है, आपको ये video देखना चाहिए। और अगर इसका स्क्रीनशॉट चाहिए तो आपको इसका स्क्रीनशॉट मेरे टेलीग्राम पे चैनल पे मिल जाएगा, नीचे दिया हुआ है लिंक, वहाँ पे जाके आप इसका स्क्रीनशॉट जो है प्राप्त करके अपने नोट्स को मेंटेन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम लोग पढ़ते हैं आज कि नाभिकीय ऊर्जा क्या है। तो इसमें क्या होता है कि नाभिकीय अभिक्रिया में, नाभिकीय अभिक्रिया के दौरान नाभिक के द्रव्यमान में जो क्षति होती है वो क्षति ऊर्जा में परिवर्तित होती है और वही ऊर्जा कहलाती है नाभिकीय ऊर्जा यानी Nuclear Energy. नाभिकीय ऊर्जा है क्या? नाभिकीय ऊर्जा क्या है कि नाभिकीय नाभिकीय अभिक्रिया के दौरान, नाभिकीय अभिक्रिया के दौरान जो उत्पाद द्रव्यमान में जो क्षति होती है वही ऊर्जा में परिवर्तित होती है और वही परिवर्तित ऊर्जा कहलाती क्या है? नाभिकीय ऊर्जा। नाभिकीय ऊर्जा का निर्धारण जो होता है वो E equal to M C square द्वारा होता है, जो हमने पिछले वाले video में पढ़ा था। E जो होता है एनर्जी होता है, M जो होता है द्रव्यमान में कमी और C जो होता है वो प्रकाश का वेग होता है। अब आगे हम लोग पढ़ते हैं कि नाभिकीय ऊर्जा दो तरीके के होते हैं, एक नाभिकीय संलयन यानी न्यूक्लियर फ्यूजन और एक होता है नाभिकीय विखंडन यानी Nuclear Fission. देखिए हम लोग आज जो है वो नाभिकीय विखंडन के बारे में पहले पढ़ेंगे। नाभिकीय ऊर्जा दो हैं, लेकिन आज हम केवल इसमें नाभिकीय विखंडन के बारे में पढ़ेंगे और अगले वाले जो होगा video उसमें हम नाभिकीय संलयन के बारे में पढ़ा जाएगा। नाभिकीय विखंडन की खोज ऑटो हान ने किया था और ये रहने वाले थे जर्मनी के, और यह उन्नीस सौ उनतालीस में ये खोज किए थे। उन्नीस सौ उनतालीस में ये खोज किए थे। नाभिकीय विखंडन क्या होता है कि वह नाभिकीय अभिक्रिया जिसमें एक भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है और इस दौरान उसके द्रव्यमान में क्षति होती है, यानी उत्पाद जो हुआ है द्रव्यमान, उसके द्रव्यमान में क्या होता है, क्षति होती है और ऊर्जा मुक्त होती है। जैसे यहाँ पे यूरेनियम का क्षय हुआ है नाभिक का और क्रिप्टॉन और बेरियम के नाभिक बने हैं और इसमें ऊर्जा होती है मुक्त। इसके बारे में अभी हम और पढ़ेंगे कि इसमें इस्तेमाल क्या होता है, ठीक है। तो इसमें जो क्षति होती है वही ऊर्जा के रूप में मुक्त होती है। इस क्रिया को कहते हैं नाभिकीय विखंडन, यानी भारी नाभिक टूट के हल्के भागों में बट जाए।
ये भी दो तरीके के होते हैं, नाभिकीय विखंडन भी दो तरीके के होते हैं। एक प्रेरित विखंडन यानी जिस पर इंडक्टेड फ्यूजन होता है ये, अर्थात जिस पर न्यूट्रॉन को टकराया जाए, नाभिक से किसी न्यूट्रॉन को ले जाके लड़ा दिया जाए और ये नाभिक टूट के बट जाए भागों में, इसमें इसको कहते हैं प्रेरित, यानी किसी द्वारा प्रेरित किया जाए तब वो टूटे। एक होता है स्वतः यानी स्पॉन्टेनियस फ्यूजन, यानी अपने से ये काम होगा, उसको कहते हैं। इसमें न्यूट्रॉन का प्रयोग नहीं होता है। इस वाले में क्या होता है कि गतिमान जो है न्यूट्रॉन ले जाके टकरा देंगे नाभिक से और नाभिक टूट जाएगा। और इसमें स्वतः में क्या होता है कि इसमें न्यूट्रॉन का प्रयोग नहीं होता है, नाभिक खुद ब खुद अपना क्षय उसका होता है और उससे एनर्जी बाहर आती है। इसका उदाहरण, इसका उदाहरण होता है श्रृंखला अभिक्रिया, और वो भी दो टाइप के होते हैं, कौन सा होता है, अनियंत्रित और नियंत्रित। इसके बारे में भी बात हम लोग करेंगे। इसका उदाहरण है, जबकि बिना न्यूट्रॉन का नाभिक का क्षय होना, टूटना, वो कहलाता क्या है, रेडियो एक्टिविटी। क्या होता है ये, रेडियो, एक मिनट, क्या होता है, रेडियो एक्टिविटी। रेडियो एक्टिविटी के दौरान अल्फा बीटा गामा किरणें बाहर आती हैं, कण सॉरी अल्फा बीटा कण और गामा रे बाहर आता है और इसमें ऊर्जा बाहर आती है, तो इसमें अपने आप ही क्षय होता है। और रेडियो एक्टिविटी खोज कौन किए थे, हेनरी बेकुरल अठारह सौ छियानवे में। अब ये जो नाभिकीय विखंडन जो होता है, इसका जो स्वतः है वो तो चल रहा है, लेकिन प्रेरित को बारे में हम लोग कुछ जान लेते हैं। नाभिकीय विखंडन जो होता है वो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, यानी ये ऐसी नाभिकीय अभिक्रिया है जिसमें ऊष्मा बाहर आती है, निकलती है, रिलीज होती है। ऊष्माक्षेपी, अवशोषी का होता है मतलब कि ऊष्मा लेकर, तो ये ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। और नाभिकीय विखंडन में सबसे अधिक प्रयोग किया जाने वाला पदार्थ क्या है, तो यू, तो यूरेनियम के समस्थानिक हैं यूरेनियम 235 और यूरेनियम 238। ठीक, इसके बारे में आगे भी जानेंगे कि यूरेनियम 235 ही क्यों प्रयोग में इस्तेमाल होता है। विखंडन में दशमलव एक परसेंट द्रव्यमान की क्षति होती है, यानी जब हम यूरेनियम के नाभिक को तोड़ते हैं तो इसके द्रव्यमान में केवल दशमलव एक परसेंट की क्षति होती है, जिसमें से 80% एनर्जी जो होती है, ऊर्जा, विखंडनीय पदार्थ की गतिज ऊर्जा, न्यूट्रॉन, एक्सरे, ऊष्मा एवं प्रकाश में क्या होती है, व्यय होती है, बाहर आती है, निकलती है। इसलिए ये ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, इसमें से एनर्जी बाहर आती है, ऊष्मा बाहर आती है। ठीक, ये जो नाभिकीय विखंडन है, जो इसमें प्रेरित विखंडन जो है, ये दो टाइप के होते हैं। एक अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया और एक होता है नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। नियंत अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया में क्या होता है कि जब गतिमान देखिए, किसी चीज़ को हमें तोड़ना है तो या तो हथौड़ा मारे उस पर, या तो गोली मारे, तभी वो टूटेगा। उसी तरह परमाणु का नाभिक बड़ा डेंस होता है, डेंस हाईली डेंस होता है, यानी उसमें उसका घनत्व बहुत ज़्यादा होता है और उसमें प्रोटॉन न्यूट्रॉन नाभिकीय बलों द्वारा जकड़े होते हैं। अगर हम उस पर उसको उसको तोड़ना है हमें तो कोई ऐसा कण या हथौड़ा चाहिए जिससे वो चीज़ टूटे, उसमें इस्तेमाल होता है क्या, न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन का प्रयोग करते हैं। तो जब न्यूट्रॉन की अंबारी एक जब न्यूट्रॉन की अंबारी जब हम लोग करते हैं यूरेनियम के नाभिक पे तो वो टूटता है। अब क्या होता है अनियंत्रित में, जब न्यूट्रॉन की अंबारी नाभिक पे करते हैं तो एक के बाद एक नाभिक श्रृंखला के रूप में टूटते हैं और पूरा टूट कर पदार्थ खत्म हो जाता है। तो अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया का उदाहरण क्या है, परमाणु बम। परीक्षा में आपसे कोई पूछे कि कौन सा है तो परमाणु बम। नियंत्रित अभिक्रिया में क्या होता है कि कृत्रिम विधियों द्वारा न्यूट्रॉन को नियंत्रित करके विखंडन को नियंत्रित किया जाता है। यानी जरूरत पड़ने पर हथौड़ा चलाएंगे, टूटा फिर रोक देंगे। उसी तरह से न्यूट्रॉन को नाभिक पे टकराएंगे, नाभिक टूटा, एनर्जी बाहर आया, काम भर एनर्जी आया, फिर रोक देंगे। परमाणु में क्या होता है कि यह श्रृंखला के रूप में होता है, जहां एक न्यूट्रॉन टकराया यूरेनियम के नाभिक से, बन गया क्या, क्रिप्टॉन और बेरियम, ऊर्जा बाहर आई। इस क्रिया में तीन न्यूट्रॉन बाहर आते हैं और तीन पुनः फिर से यूरेनियम 235 या यूरेनियम जो भी है उससे टकराता है ये, अब फिर पुनः इसको क्रिप्टॉन और बेरियम में तोड़ता है। अब फिर इनसे तीन तीन इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन, सॉरी तीन तीन क्या होंगे, न्यूट्रॉन बाहर होंगे। अब फिर ये तीन, ये तीन गो नाभिक को, ये भी तीन गो नाभिक को और ये भी तीन गो नाभिक को तोड़ता है। इस तरह फिर इसमें तीन के बाद इसका तीन, इसका तीन, इसका तीन, नौ फिर बाहर इसमें आएंगे, नौ इसमें बाहर आएंगे, इसमें नौ बाहर आएंगे, सत्ताईस आएंगे, फिर अगले वाले को तोड़ेंगे। इस तरह से ये क्रिया अनियंत्रित होती है और तब तक चलती है जब तक वो पूरा पदार्थ के नाभिक पदार्थ जिससे बना है उसके परमाणु के नाभिक पूरे तरीके से विखंडित न हो जाए। ये एक सेकेंड के दसवें हिस्से में होता है काम और पूरा पदार्थ जो है उसके नाभिक टूट जाते हैं अलग और अलग अलग होकर उसमें ऊष्मा बाहर आती है। यहाँ पे क्रिप्टॉन और बेरियम मैं एक उदाहरण के रूप में दिखाया हूँ। ऐसा नहीं केवल यही बनते हैं, 20 प्रकार के समस्थानिक इसमें बनते हैं तरह तरह के, लेकिन उदाहरण के रूप में दिखाएं, इसलिए इसको श्रृंखला अभिक्रिया कहते हैं। चेन रिएक्शन, एक के बाद एक उठता है। लेकिन अगर इसको हम न्यूट्रॉन को रोक दें, मान लीजिए इसको हमने छोड़ा, इसमें से दो न्यूट्रॉन को रोक दिए, रोक दिया तो केवल एक को तोड़ेगा। अब फिर अगला में दो को रोक दिए तो कम एनर्जी बाहर आई, तीनों को रोक दिए हम तो विखंडन क्या है, ठहर गया। इस क्रिया को हम लोग कहते हैं क्या है, नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। कुछ कृत्रिम तरीके लगा के आगे हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे। तो इस न्यूट्रॉन को रोक देते हैं, यानी जैसे हथौड़े से किसी पत्थर को तोड़ना है, थोड़ा सा उठ गया, बन गया काम, हटा लिया उसको। इसी तरह ऐसा भी यहाँ पे होता है। यहाँ पे कृत्रिम तरीके द्वारा न्यूट्रॉन को नियंत्रित करके, उनकी संख्या को नियंत्रित करके विखंडन के दर को भी क्या करते हैं, नियंत्रित करते हैं। इसका उदाहरण है नाभिकीय रिएक्टर। न्यूक्लियर रिएक्टर जो होता है जिसमें बिजली बनती है, इसी द्वारा होता है। इसमें कैडमियम की छड़ें होती हैं, हटा लिया, अभिक्रिया हुआ श्रृंखला वाला, और जहां काम भर हुआ फिर उसको डाल देते हैं, बंद हो जाता है वो। इस तरह से दो तरह के प्रेरित विखंडन दो टाइप के होते हैं, अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया और नियंत्रित। समझ में आई होगी बात। अब इसमें एक सवाल और आता है कि यूरेनियम 235 ही विखंडन में क्यों प्रयोग करते हैं। ये थोड़ा यहां जानने वाली बात है जो आपको जानना चाहिए। यूरेनियम 235 जो होता है ये प्रकृति में कुल यूरेनियम का केवल दशमलव सात परसेंट मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जबकि यूरेनियम 238 जो होता है ये निन्यानवे दशमलव तीन परसेंट मिलता है, लेकिन विखंडन केवल यूरेनियम 235 का ही होता है। ऐसा क्यों है, इसको हम लोग जान लेते हैं। देखिए, यूरेनियम 238 के नाभिक का विखंडन करने के लिए तीव्रगामी न्यूट्रॉन की जरूरत होती है, तभी ये उठेगा। अगर मंद न्यूट्रॉन को अगर इसके नाभिक पे टकराया गया तो वो उसको सोख लेगा, उसका नाभिक किसका, यूरेनियम 238 का। और सोख लेने के कारण क्या होगा, वो एक प्लूटोनियम जैसे अस्थायी धातु में चेंज हो जाएगा और वो रेडियो एक्टिविटी वाली क्रिया उसमें चलेगी और इस तरह से चेन रिएक्शन नहीं होगा। क्योंकि जब एक बार तो ये फटा, जब इस पे हमने इसके नाभिक पे एक बार न्यूट्रॉन डाला तीव्रगामी, तो जब तीव्रगामी न्यूट्रॉन हमने जब इस पे छोड़ा तो ये टूटेगा, विखंडन इसका होगा, लेकिन जो तीन न्यूट्रॉन बाहर आएंगे वो होते हैं मंद, क्योंकि न्यूट्रॉन की गति 10 सेमी के बाद ठहरती है, बहुत धीमा हो जाएगा। मंद वाले बाहर आते हैं और मंद वाले फिर इसके नाभिक जो अगले होंगे वो सोख लेते हैं। इस तरह से चेन रिएक्शन ठहरता है। इतना यूरेनियम 238 है, एक न्यूट्रॉन हमने मारा, धमाका हुआ, ऊर्जा बाहर आई, कुछ ऊर्जा बाहर आया, लेकिन न्यूट्रॉन जो निकलेंगे, जो अगले नाभिक को तोड़ेंगे, वो होते हैं मंद, जिससे वो जाके उसमें नाभिक में ही वो छुप जाते हैं। यानी वो 238 जो होता है उसका नाभिक मंद न्यूट्रॉन को क्या करता है, सोख लेता है, अवशोषित कर लेता है, जिस जिससे श्रृंखला अभिक्रिया क्या होती है, ठहर जाती है। एक बार धमाका छो-, छोटा सा हुआ, बंद हो गया। और हमें क्या चाहिए, एक के बाद एक चाहिए। अब तब क्या करते हैं कि इस, अ, यूरेनियम 238 जो होता है उसमें से निकालते हैं यूरेनियम से 235 को इनरेज करके, इसको कहते हैं इनरेज यूरेनियम, कॉन्सन्ट्रेट होता है ये। इसका विखंडन मंद न्यूट्रॉन द्वारा संभव है। अगर इस पर तीव्रगामी न्यूट्रॉन को छोड़ दिया जाए तो इसके नाभिक से आर पार वो निकल जाएगा, इसका ऐसा है गुण, इसलिए मंद छोड़ते हैं। अब मंद जब छोड़ेंगे तो यह टूट जाएगा, एनर्जी बाहर आएगी और न्यूट्रॉन भी जो बाहर आएंगे वो भी क्या होते हैं, मंद। फिर इनसे हम मंद वाले क्या होते हैं, टकराते हैं। अब फिर से ये अभिक्रिया चेन रिएक्शन चालू हो जाता है। तो मेन कारण क्या है कि यूरेनियम 238 जो होता है वो तीव्रगामी से तो टूट जाएगा, लेकिन उसके बाद जो एक्स्ट्रा एनर्जी के बाद न्यूट्रॉन 3 जो बाहर आए हुए हैं वो करते क्या हैं कि अगले नाभिक को तोड़ नहीं पाते हैं 238 के, जबकि 35 में मंद को टकरा देंगे, मंद वाले न्यूट्रॉन भी बाहर आएंगे और फिर अगले वाले नाभिक को तोड़ते हैं। तो 5 किलो अगर यूरेनियम है उस पर मंद वाला एक भी न्यूट्रॉन टकरा गया तो एक बैग सारा चेन रिएक्शन होके धमाका हो जाएगा, तब बनते हैं ये। और नियंत्रित कौन वाले होते हैं, जिनमें न्यूट्रॉन को सोखने के या रोकने की व्यवस्था हो, उनमें क्या हो जाएगा, नियंत्रित, जैसे नाभिकीय रिएक्टर। और अनियंत्रित का उदाहरण क्या है, परमाणु बम। अब इसमें एक टर्म आता है क्रांतिक आकार और क्रांतिक द्रव्यमान। देखिए इनके विस्फोट के लिए कुछ आकार भी चाहिए इस क्रिया को होने के लिए। तो क्रांतिक आकार वे आकार है, यानी विखंडनीय पदार्थ का वह आकार जो श्रृंखला अभिक्रिया को जारी रख सके कहलाता क्या है? क्रांतिक आकार। क्रांतिक द्रव्यमान क्या होता है? विखंडनीय पदार्थ का वह द्रव्यमान जो श्रृंखला अभिक्रिया को जारी रख सके। तो इसीलिए यूरेनियम 238 में श्रृंखला अभिक्रिया नहीं होती है, इसलिए नाभिकीय रिएक्टर में या परमाणु बम में यूरेनियम 235 का ही प्रयोग होता है। इसका समस्थानिक है, ठीक। और ये चेन रिएक्शन है। तो आपको समझ में आया होगा, मेरी उम्मीद है कि आपको ये video समझ में आया है। और आपको याद करना क्या है, खोज कौन किए थे? ऑटो हान। नाभिकीय ऊर्जा दो टाइप के होते हैं, किस नियम पे आधारित है? तो आइंस्टीन के ऊर्जा समीकरण नियम पे आधारित है। कितने टाइप के होते हैं? तो दो टाइप के, प्रेरित और स्व। स्व का उदाहरण क्या है? रेडियो एक्टिविटी। प्रेरित का उदाहरण क्या है? अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया और नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। ये ऊष्माक्षेपी है, इसमें ईंधन के तौर पे यूरेनियम 235 इस्तेमाल होता है। 38 का न होने का मेन कारण ये है। और द्रव्यमान में क्षति क्या होती है? उसका पूरा दशमलव एक परसेंट का होता है और 80% एनर्जी जो है ये सब ऊर्जा में, गति में, न्यूट्रॉन में, एक्सरे में, ऊष्मा में, प्रकाश में बाहर होती है। दो टाइप के होते हैं ये वाले। अनियंत्रित का उदाहरण है परमाणु बम, नियंत्रित का उदाहरण है नाभिकीय रिएक्टर। और इनका अनुपात याद किए रहिएगा प्रतिशत में कि यूरेनियम 235 का क्या है? 7 है, पॉइंट सेवन है, और जबकि यूरेनियम 238 का निन्यानवे दशमलव तीन परसेंट है। और ये 38 क्यों नहीं होता इस्तेमाल, ये है कारण, और क्रांतिक द्रव्यमान और ये। तो मुझे उम्मीद है कि आपको नाभिकीय ऊर्जा कुछ समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो इसको करिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो करिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर हम एक अगले video में, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।